हालो स्टेंट्स कैसे आप पपच्छी होंगे तो आज हम डिसकस करने वाले हैं टोपिक है इलेक्टो मेगरिटिक इंडेक्शन बहुत इंपोर्टन टोपिक है अभी तक देखो हमने क्या सीखा था इलेक्टिक मोटर में हमने सीखा कि हमारे पास एक करंट केरिंग कंड़क्ट होता है और उसको हम एक मेगरिटिक फिल्ड के अंदर जो हो उसको रखते हैं और बहां पे उसके अंदर जब हम प्रपेंडिकुलर टो मेगरिटिक फिल्ड करंट को जब पास करते हैं तो उसके अंदर एक फोर्स जो हो डॉल्प होती है और वो फोर्स ही उस कंड़क्टर को MOVE करने में जो हो help करती थी अब हम इसमें हम क्या देखेंगे इसमें हम क्या करेंगे कि हम एक conductor होगा हमारे पास जिसमें crunch जो हो नहीं होगा बट उसको हम क्या करेंगे एक migrant field के अंदर रखेंगे मैगरिन field या moving magnetic field होगी जिसको हम move करवाएंगे और बहां पर हम उसके अंदर crunt डुल्प करने की यहां पर कोसिस जोबो करेंगे तो यहां पर मेरे पास एक setup मैंने किया है यह एक coil मैंने लेए है यहां पर और उसको मैंने एक non-conductive material के उपर wrap किया जैसे प्लास्टिक का रोल ले लिया मैंने या फिर कागस को मैंने इस तरह से रोल कर दिया उसके ओपर मैंने यह कोईल जो लगा दिये हैं और एक मैंने यहां पर लगाया है गैल्बेनोमेटर ठीक है और इसके साथ मैंने एक यहां पर परमानेंट मेगनेट जो लिया हुआ है यह setup मैंने किया आप देखो यहां पर हम चार केसिस टड़ी करेंगे फोर केसिस आप स्टड़ी करेंगे और फोर केसिस में आपको फदल आएगा कि यह क्या यहां डेमोस्टेश जो वो कर रहा है तो फस्ट केस में देखो सबसे पहले जो इसका मेगरिट का नौर्थ पोल होगा मेगरिट का जो नौर्थ पोल होगा उसको मैं इसके नजदीक लाँगा इस जो कोईल मैंने रैप किया इसके उपर इसके नजदीक मैं लाने की कोसिस करें इसको नॉर्थ पोल को जैसे मैं इसको नॉर्थ पोल को इसमें लाने निजदीक लाता हूं तो यह जो गैलोब मेरिटर है यहां पर यह एक डिफ्लेक्शन सो करता है तो राइट साइड को डिफ्लेक्शन जो वो शो करता है जीक है अब मैं क्या करूंगा अब जैसे मैं इसको stationary कर देता हूँ stir कर देता हूँ constant कर देता हूँ एक जगा पे इसको अगर मैं रखता हूँ magnet को तो क्या होता है तो यहाँ पे जो deflection show करता है galvanometer वो क्या deflection करेगा यह आ जाएगा आपका 0 के उपर जो वो आ जाता है यहनि कि जब यह stationary race को हम रखेंगे तो यह 0 पे आ जाता है अब मैं क्या करूँगा इसको इस magnet को मैं यहाँ से move करूँगा जैसे मैं इसको यहाँ से हटा दूँगा इस coil के नजदीक से इसको मैं हटा दूँगा तो आप द्वारा से इस galvanometer में एक deflection देखेंगे वट यह deflection क्या होगी opposite side को जो पहली को right side में थी ना अब यह हो जाएगी left side को जब मैंने इसको वहाँ से move करवा दिया यह दो condition हमने यहाँ पे देखेंगे तीसरी condition मैंने देखेंगे कि जब इसको हम study कर देते हैं stir कर देते हैं magnet को तो वो galvanator उसकी जो needle होती है वो show करती है zero और जैसे मैं इसको move कर देता हूँ यहाँ से हटा देता हूँ तो जो deflection आती है वो आती है left side एक case ही हमने किया second case में हमने क्या करना कि अब मैंने जो migrate है उसको मैंने कर दना है study एक जगा के उपर इसको मैंने constant कर दना है इसको मैंने constant कर दिया अब मैंने this coil को क्या करना है coil जो है मेरे पास इसको मैंने north pole की side को ले जाना है side to north pole जब मैं इसको north pole की side को ले जा रहा हूँ तो galvanator में एक deflection जो हो show हो रही है और deflection बहुत हो हो रही है that is towards right side राइट साइड को डिफ्लेक्शन ये शो कर रहा है उसके बाद मैं क्या करूंगा जब मैं इसको दूर ले जाओंगा इस मैगनेट से इस कोईल को मैं इस साइड को ले आओंगा तो यहाँ पे फिर से एक डिफ्लेक्शन जो हो वो सो होगी और वो क्या होगी आपोजेट टू जो पहले साइड को थी उसके अपोजेट साइड को यहाँ पे डिफ्लेक्शन जो वो शो हो जाए तो कहने का मतला है कि मैं नौर्थ पोल को ले जा रहा था इसकी साइड को तो यहाँ पे राइट साइड को डिफ्लेक्शन हो रही थी अगर मैं इसको सौथ पोल को ले आता ह इसके नस्दीक तो इसके डिफ्रेक्शन हो जाती है opposite side को इस तरह से coil को मैं आगे ले जाता हूँ और north pole के नस्दीक ले जाता हूँ और north pole से दूर ले जाता हूँ तो इस तरह से diffraction जो हो जाती है ठीक है अब यहाँ पे एक चीज हमने देखी कि जैसे मैं इसको coil को या magnet को क्या कर रहा हूँ इसकी स्थिदी को बदल रहा हूँ इसकी position को बदल रहा हूँ तो इसकी position या coil को जब मैं magnet field के अंदर रख रहा हूँ तो बहाँ पे क्या producer है बहाँ पे induced current जो है वो producer है क्योंकि बहाँ पे एक induced potential difference जो हुआ हो create हो रहा है यहाँ पे cabbage जो हो create होरा है जिसके कze रहान happiest जीरों पे जा रहा है? यह right को बदल रहा है, left को बल रहा है, तो यहां पेएक potential difference जो हो create हो रहा है लो can do a unintended and that induced potential difference creative induced current तो इसमें एक induced current जो यहां पे produce जो भो हो रहा है means कि हमने magnet से ही coil के अंदर जो हो current produce कर दिया Michael Faraday जो था यह इन्होंने यह concept जो भो दिया था 1831 में और यह बहुत अच्छा concept जो भो बाद में प्रूव हुआ था अब यहां पे एक changing करेंगे हम एक change क्या लाएंगे हम कि जो मैंने वहां पे permanent magnet रखा था यहां पे मैंने एक permanent magnet रखा था जो n और s और सो कर रहे हैं इस permanent magnet की जगा मैंने यहां पे क्या लगा देना है electro magnet लगाना है यह मैंने एक setup किया है यहां पे मैंने यह number of coils 5200 turns इसमें लिए हुआ है मैंने coils के और इसके साथ मैंने एक source of energy that is battery जो है यहां पे लिखा है एक switch के साथ और इसके साथ मैंने side में ही एक turn और लिया है 50-100 turns इसके wire के हैं और इसके साथ मैंने एक galvanometer जो हो लगाया हुआ है अब जैसे ही मैं इसको on कर देता हूं इसका switch on कर देता हूं मैं यहां पे तो यहां पे एक current जो बो प्रोड्यूस हो जाएगा जिसको किसमे coil 1 नाम दिया है मैंने इसको जिसमें battery as a source यूज किया है जैसे मैं इसको on करता हूं यहां पे current जो है एक डॉल्प हो जाता है और इसके साथ साथ ही क्या होता है वैसे केसे हमने study किया जैसे मैं इसको on कर देता हूं start कर देता हूं मैं इसको starting पे तो यह galvanometer जो है एक deflection जो है यह बैसे show करता है one side को किसी एक side को यह deflection जो हो शोक कर रहे ठीक है उसके बाद इसकी deflection जो हो खत्म हो जाएगी अब यह deflection इसकी किस कहां पे आ जाएगी zero पे आ जाएगी अब second case मैं क्या करूंगा यहां से मैं इसको source जो energy है that is जो यहां पे मैंने battery लिगाई है आप मैं इसको हटा देता हूं इसको तो यहां से फिर से deflection जो है वो आप गैलोगनोमेटर में देखते है deflection एक इस गैलोगनोमेटर में आएगी बट वो क्या आएगी reverse आएगी किसके जो पहले direction आए थी अगर वो right को थी तो अब यह left को deflection जो हो शो करेगा आपका गैलोगनोमेटर reverse side को जो हो वो show करेगा ठीक है यह activity हमने यहां पे demonstrate कर अब इस activity से हमने क्या इन जो observation यहां थी जाए यहां थी यहां से क्या observation में निकले कि जो आपकी coil 1 थी coil 1 में जब हमने current जो है यहां पे लगाया तो यहां पे एक magnetic field जो हो डॉल्प होती है चीक है और coil 2 में भी magnetic field जो हो डॉल्प हो जाती है क्योंकि यह भी show कर रहा था presence of current current इसमें इसके अंदर भी electric current जोब हो produce हो रहा दाट इस जिसको हमने बोला था induced current induced current बो current होता है जो magnetic field में जब हम किसी inductor को रखते हैं तो पहां उसमें current जोब हो produce हो दो that is induced current तो induced current यहां पे second coil के अंदर जोब हो produce हो गया with the help of first coil ठीक है अब यह हुआ कैसे यह सिर्फ हुआ starting and stopping सुरू करना और stop करने current को देना और फिर current को निकाल देना उसी दौरान जो है यहां पे deflection so हुई presence of current हुई ऐसे deflection so नहीं होती थी जब यह constant हो जाता था तो यहां पे deflection जोब हो गैलोमेंटर जीरो दिखाता था means there is no current तो coil 1 के दौरा जो magnetic field develop हुई उस magnetic field की बज़े से coil 2 में भी current produce हो और उसकी बज़े से भी उसमें magnetic field जोब हो डॉल्प हो तो वो effect या वो process जिसमें हम क्वाइल वन में क्वाइल वन प्रोड्यूस मेगनेटिक फिल्ड और यानकी सेकेंडरी क्वाइल जो हमारे पास थी उसके अंदर भी मेगनेटिक फिल्ड जो वो डॉल्प होती है इसको हम इलेक्टो मेगनेटिक इंडक्शन जो बोलते हैं जो बायरबन में कॉज होगा मेगनेटिक फिल्ड उसी से ही सेकेंड में इंड्यूस्ट करेंट फिल्ड फिल्ड जो वो डॉल्प होती है तो उसको हम क्या होते हैं इलेक्टो मेगनेटिक इंडक्शन उसको हम बोलते हैं ठीक है तो यह जनरल प्रेक्टिस में अगर हम देखते हैं तो यहां पर हम या तो क्या कर सकते हैं moving magnetic field magnetic field को move करेंगे या फिर हम coil को move करेंगे या तो coil को हम आगे पीछे करेंगे या फिर हम magnet को आगे पीछे करेंगे तो यह था आपका electromagnetic induction ओप है कि आपको यह topic clear हो गया तो आज के लिए पस इतना ही थैंक्यो